Very good morning everybody, मैं सभी का स्वागत करता हूं Physics Gyaan Mukesh Nayak चैनल पर। आज हम लोग class 12 का electronics पार्ट 2 में logic gate में लेक्चर नंबर फर्स्ट, उसमें logic gate देखने वाले हैं। ओके, तो एक्चुअल में मैंने एक पहले इसके पहले चैप्टर नंबर सब सिस्टम का ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं। देखो बच्चों, अगर मुझे इस पे ज्यादा सपोर्ट मिलता है, ज्यादा से ज्यादा, तो मैं इस लेक्चर को सीरीज स्टार्ट करूंगा। क्या होता है कि बच्चे क्या करते हैं, शेयर ही नहीं करते, लाइक सब्सक्राइब भी करना चाहिए और कमेंट भी करना चाहिए, क्योंकि आपको पता है electronics के ऑलरेडी स्टूडेंट कम है। लेकिन कैसे है, इसके पहले मैंने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए और इसके कारण बच्चे के कमेंट्स आते थे कि सर आप करो करो, लेकिन मैंने एक चैप्टर अपलोड करके देखा तो इतना सपोर्ट नहीं मिला। अगर आप मुझे सपोर्ट मिलता है बच्चों, श्योर गारंटी के साथ बोलता हूं मैं पूरा सिलेबस अपलोड करूंगा, लेकिन सपोर्ट आपका होना चाहिए, न्यू सब्सक्राइबर भी बढ़ाना चाहिए इस ओनली electronics के लिए। तो चलो बच्चों, हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं सेकंड चैप्टर logic gate. देखो आप लोगों को है ना बच्चों, इसी कहानी से एक बात समझ में आ रही है, गेट, गेट का काम क्या होता है। कोई भी गेट हो, आपके घर का गेट हो सकता है या कोई मॉल, मॉल में तो जाते हो ना सब लोग, तो मॉल में भी गेट होता है। उस गेट का काम क्या होता है, किसी को अंदर आने देना या बाहर रोकना, ये काम होता है गेट का। लेकिन हम लोग electronics की बात कर रहे हैं, ऑब्वियसली यहां पे करंट के बारे में बात करेंगे, करंट को अंदर आने देना है या बाहर रखना है। जैसे कि हम लोग मॉल में जाते हैं तो देखो कोई आदमी जाता है तो ऑटोमेटिकली दरवाजा ओपन होता है, होता है कि नहीं? क्या किसी को ऐसे ओपन करने की जरूरत नहीं है। तो ये सभी लॉजिक, ये होगा लॉजिक, ये क्या होगा सभी लॉजिक। जैसे कि कोई कोई तो डोर ऐसे होते हैं कि किसी को भी अंदर नहीं आने देते, अपने मालिक को अंदर आने देते भैया, तो कार्ड होता है, कुछ से कार्ड करना पड़ता है, कुछ होता होगा ऐसे लॉजिकली चीज होती है कि जिस गेट से ओनली हम लोग, ये लॉजिक वाला गेट है, मतलब ये हम लोग बोलते हैं ना मैजिशियन जैसे <laughs> जादूगर, तो ऐसे हमारी electronics में एक जादूगर का गेट होने वाला है कि किसको अंदर आने देना है या नहीं। यहां पे आप लोगों को है ना दो या दो से ज्यादा इनपुट आप लोग ले सकते हो। जैसे कि एक ब्लॉक डायग्राम है, दो देखो ये इनपुट है, ये डिजिटल इनपुट होते हैं हमारे पास, ये जो है, है ना, यहां पे हम लोग जो लेने वाले हैं डिजिटल, है ना, इनपुट की बात कर रहे हैं और डिजिटली आउटपुट मिलने वाला है। लेकिन यहां पे टू और मोर, टू और मोर, दो या दो से ज्यादा इनपुट होंगे, ठीक है, और आउटपुट, लेकिन आउटपुट ओनली वन होगा, ज्यादा नहीं होते, ठीक है भैया। ये जो logic gate बनाने की जो टेक्निक है, ये हमारे ट्रांजिस्टर से, डायोड से बनते हैं, ठीक है। एक्चुअली तो कुछ और भी डिवाइस थे पहले, लेकिन हम लोग आजकल वो वैक्यूम ट्यूब ये बाकी चीजें इस्तेमाल नहीं करते। हम लोग आजकल ज्यादा करके आपके प्रैक्टिकल में लैब में जो होते हैं वहां पे डायोड इस्तेमाल करके इस logic gate का कंस्ट्रक्शन किया जाता है। ट्रांजिस्टर या logic gate ये दोनों ही इस्तेमाल आजकल कर रहे। पहले था जैसे कि आपके बुक्स में दिया होगा, रिले है, वैक्यूम ट्यूब है, स्विचेस है, है ना, लेकिन हम लोग मैक्सिमम अभी डायोड से इस logic gate को बनाना पड़ता है। ओके, तो उसके बाद में इसके लिए कुछ कॉन्सेप्ट लगने वाले हैं। जैसे कि सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं कि लॉजिक क्या होता है क्या नहीं है। लॉजिक एक स्टेटमेंट है भैया, ठीक है, ये लॉजिक क्या होता है, एक स्टेटमेंट है, और ये लॉजिक स्टेटमेंट होने के बावजूद भी ये which gives the conditions of high input, मतलब देखो which gives condition of high output. अब ये हाई आउटपुट होना चाहिए, इसके लिए क्या-क्या कंडीशन हो सकती है, तो ये इसके ऊपर लॉजिक डिपेंड करता है। मतलब आप लोगों को हाई इनपुट चाहिए तो क्या, देखो ये जो पढ़ रहे हैं हम लोग, इसके पहले का चैप्टर देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि इन सभी डिजिटल सर्किट को एक ही लैंग्वेज समझ में आती है और वो होती है बाइनरी। क्या होता है भैया? बाइनरी। क्या होती है मैंने ऑलरेडी बताया, बाय मतलब दो, एक तो जीरो और वन, इसके सिवा कुछ नहीं समझ में आता उसको। एक तो जीरो समझ में आता है या वन समझ में आता है, इसके अलावा कुछ समझ में नहीं आता। जैसे कि जीरो को लो कहा जाता है, इसको हाई कहा जाता है, ठीक है, नंबर वन। या तो इसको, अ, लो को फॉल भी, फॉल्स भी कह सकते हैं, इसको ट्रू भी कह सकते हैं, या तो ऑन कह सकता है या ऑफ कह सकते हैं भैया। अदरवाइज और भी कह सकते हैं, जैसे कि जीरो को अपन ओपन स्विच बोल सकते हैं और इसको क्लोज बोल सकते हैं। ऐसे अलग-अलग नाम देने वाले हम लोग। तो ये इसके ऊपर निर्भर करता है, लॉजिक हम लोगों को आउटपुट क्या आएगा ये निर्भर करता है इसके ऊपर, ठीक है। ये लॉजिक हम लोग आज ये ट्रूथ टेबल क्या होता है, क्या ट्रूथ टेबल, लोगों को ट्रूथ टेबल कैसे निकालना यही पता नहीं है। ये डिपेंड करता है हमारे पास, आप लोगों को पता है logic gate जो ये ब्लॉक डायग्राम है, ये इनपुट है, दो, दो से ज्यादा हो सकते हैं, आउटपुट एक है, मतलब ये डिजिटल इनपुट्स है, दो से ज्यादा हो सकते हैं या दो हो सकते हैं, लेकिन आउटपुट ओनली वन होगा, ओनली वन, समझे ना। यही logic gate का सिंबल है। तो ट्रूथ टेबल कैसे निकालना है, ठीक है, और ये ट्रूथ टेबल का काम क्या होता है कि ये taking the all possible combination of input with respect to output, इसका रिस्पेक्ट टू कैसे आउटपुट आने वाला है, इनपुट कितने देने से क्या देने से आपको आउटपुट क्या मिलेगा, वो डिपेंड करता है गेट पे। तो सबसे पहले ट्रूथ टेबल कैसे निकालना, जैसे दो इनपुट रहा तो आपके लिए फार्मूला है टू रेस टू एन।
अब यहां पे दो इनपुट है तो एन की वैल्यू कितनी है, दो, तो टू रेस टू टू करोगे तो फोर रोज आपको निकलनी है। मतलब कैसे, जैसे कि ए इनपुट है, ये बी है, तो कैसे निकालोगे, यहां पे बी और ये, ये आउटपुट वाई है, तो आपको कितनी रोज निकालनी है, चार। तो रोज चार है, लेकिन एक बात ध्यान रखना, उसको एक ही पता है इस गेट को कि एक तो जीरो होता नहीं तो वन होता है भैया, जीरो होता नहीं तो वन होता है। ये ओनली इस गेट को समझ में आ रहा है। तो स्टार्ट कहां से करें, जीरो से। ये इनपुट है, ये आउटपुट है भैया हमारा, <coughs> हम लोग इनपुट की बात कर रहे हैं अभी। बाद में कौन लिखेंगे, वन, चार बार लिखना है ना, चार बार, कितने बार, चार बार, जीरो वन, बाद में जीरो वन, क्योंकि दो ही सिंबल है, एक तो जीरो क्योंकि बाइनरी लैंग्वेज समझ में आती, ये हो गया। इसको कैसे लिखते हैं, two raise to zero, two raise to one, ये अलग है भैया, ये कितने रोज आ रहे हैं इसके लिए ये फार्मूला है, और ये इनपुट का फार्मूला है two raise to zero, two raise to one, बाद में अगर तीसरा इनपुट रहा तो टू रेस टू टू, चौथा रहा तो two raise to three, two raise to four, ऐसे समझे। अब यहां पे इसकी वैल्यू कितनी आएगी भैया, टू रेस टू वन मतलब टू, यहां पे कितनी आ रही थी, टू रेस टू जीरो मतलब वन, देखो इसलिए एक जीरो एक वन, यहां पे टू रेस टू वन मतलब दो आ रहे हैं, मतलब आप लोगों को आप दो बार जीरो लिखना पड़ेगा, दो बार वन लिखना पड़ेगा, जो भी आउटपुट आएगा वो देखा जाएगा बाद में। हम लोगों को इस गेट के, ये ट्रूथ टेबल है भैया, ये ट्रूथ टेबल है, ठीक है, ये ट्रूथ टेबल है आपका, ठीक है। किसी ने कहा है कि सर हमारे पास तीन इनपुट है, आप क्या करोगे बोलो, सी बी इनपुट है हमारे पास सी, तो मैंने बोला टू रेस टू थ्री करो, अभी एन की वैल्यू थ्री है क्योंकि एन मतलब क्या है, इनपुट है, एक दो तीन, तो इसकी एट वैल्यू आएगी। तो कितने रोज आएंगे, यहां पे एट रोज आना चाहिए, जैसे यहां पे एक दो तीन चार आए थे, वैसे हमारे आप एट रोज आना चाहिए। मैंने बोला यार इसी को कंटिन्यू करते, क्या करे क्या करे, मैंने बोला सी लगा दो यहां पे या अलग निकालो यहां पे। देखो ये ए बी सी और ये वाई इनपुट है, आपको क्या करना है एट, लेकिन यहां पे क्या formula, two raise to zero, sorry sorry यहां पे two raise to zero, two raise to one, two raise to two, सही है बच्चों। टू रेस टू जीरो मतलब इसकी वैल्यू क्या है, वन, इसकी क्या है टू है, इसकी क्या है फोर है। तो आप क्या करोगे, एक जीरो एक वन, एक जीरो एक वन, एक जीरो एक वन, एक जीरो एक वन। कोई टेंशन है भैया, समझ में आ रहा है। यहां पे इसकी वैल्यू कितनी है, टू है, कैसे लिखोगे, दो जीरो दो वन, दो जीरो दो वन, बात समझ में आ रही है। यहां पे सी की वैल्यू क्या है, टू रेस टू टू, मतलब कितने, चार, मतलब कंटिन्यूअसली चार जीरो लिखने, एक दो तीन चार, अब एक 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 चार बार, बात समझ में आ रही है। किसी ने कहा है सर ये हो गया ट्रूथ टेबल, इस कॉम्बिनेशन से हम लोग आउटपुट निकालेंगे रिस्पेक्ट टू जो भी होगा, जिसका जो ऑपरेशन होगा, ऑपरेशन एडिशन मल्टीप्लिकेशन का ऑपरेशन होता है, उस ऑपरेशन के हिसाब से हम लोग आउटपुट निकालेंगे, वो बात अलग है। लेकिन ट्रूथ टेबल कैसे बनाते हैं, इस कॉम्बिनेशन को करते हुए एडिशन होगी इसकी वन, इसकी होगी वन, इसके लिए क्या होगी, हर किसी के लिए निकालने वाले। जैसे कि चार इनपुट रहे तो sir A B C D रहे तो, तो डी निकालो। अब मुझे बताओ टू रेस टू फोर इसकी वैल्यू सिक्सटीन होगी, कैसे? Two multiply two multiply two multiply sixteen होगा ना, मल्टीप्लिकेशन आता ना, चार आठ सोलह। अच्छी बात है सर। मतलब अब यही ट्रूथ टेबल कैसे निकालोगे अगर चार इनपुट रहे तो? बहुत इजी है, बहुत हल्की सी बात है। ये ट्रूथ टेबल निकालना बहुत ही इंपॉर्टेंस है, क्योंकि इसी से हम लोग डिसाइड करते हैं कि हमारा आउटपुट क्या मिल रहा है, ठीक है, इस गेट का। तो मैंने बोला एक काम करते हैं, सीधी बात नो बकवास, यहां पे डी सी बी ए, सही भैया, ओके, या यहां पे ऐसे निकाल सकते हैं ए बी सी डी, ठीक है, ये आउटपुट होगा। अब मुझे बताओ कितने रो आ रहे हैं हमारे पास, सोलह, लेकिन स्टार्टिंग कैसे भैया, टू रेस टू जीरो, इसकी वैल्यू वन है, two raise to two, sorry two raise to one है, two raise to two, two raise to four, सही है बच्चों, ओके। नहीं यहां पे थ्री होगा ना, यहां पे टू है, ये वन है, सही है, ठीक है ना। कैसे करोगे तो सिंपल, टू रेस टू जीरो मतलब वन वैल्यू है, मतलब एक जीरो एक, ठीक है ना, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस अकरा बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह। देखो एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, देखो सोलह रो हो गए। लेकिन अल्टरनेट पहले जीरो से स्टार्ट करना। अब क्या करोगे, इसकी टू वैल्यू है, मतलब दो जीरो दो वन, दो जीरो दो वन, दो जीरो दो वन, दो जीरो दो वन, समझे। उसके बाद में अब टू रेस टू टू मतलब चार, तो चार जीरो, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, समझे। अब क्या करोगे, ten raise to two raise to three मतलब एट, एट का कैसे लिखेंगे, एट जीरो, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, समझे, कोई टेंशन है। ये ऐसे ट्रूथ टेबल हम लोग निकाल सकते हैं, ठीक है। ये होगी भैया बात ट्रूथ टेबल की। बुलियन इक्वेशंस क्या होता है, इस इक्वेशन से हम लोगों को इसका मतलब प्रोसेस क्या होने वाली है ये पता लगता है। Mathematical equation represent a particular gate of input and output, इसका पता लगेगा हम लोगों को, तो ये हम लोगों को इससे पता लगता है। जैसे कि y is equal to a plus b, y is equal to a dot b, भैया यही है बुलियन इक्वेशन।
क्या है? बुलियन इक्वेशंस कहते हैं उसको, ठीक है। और इसका ऑपरेशन भी होता है आपकी बुक्स में। ऑपरेशन किसको कहा है? जैसे कि ऑपरेशन, इसको पढ़ते वक्त पढ़ते ए और बी और ए एंड बी, लेकिन इसका ऑपरेशन ये है एडिशन, और इसका जो ऑपरेशन है ये है मल्टीप्लिकेशन। बात समझ में आ रही है? ये होता है इसका ऑपरेशन। और सिंबल, जैसे रेजिस्टेंस का सिंबल निकालते हैं हम लोग, ठीक है, सिंबल निकालते हैं, रेजिस्टेंस का ये सिंबल है भैया, ठीक है। तो वैसे आ, जैसे कि एसी का एसी सर्किट रहा तो ये है ना, ये डीसी पावर सप्लाई रहा तो ये, वैसे logic gate का भी logic gate अलग अलग गेट है, पढ़ने वाले टाइप्स ऑफ गेट पढ़ना है हम लोगों को, है ना। इस logic gate में टाइप्स ऑफ गेट पढ़ना है, उसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो ये था इसका बेसिक नॉलेज। हम लोग अब पढ़ेंगे कि logic gate होता है क्या और कौन कौन से गेट पढ़ने हैं। एक्चुअली logic gate हम लोगों के सामने अलग अलग logic gate है, derive gate and basic gate, लेकिन हम लोग आज के लेक्चर में ओनली बेसिक गेट को यहां पे डिटेल में पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो हम लोग आज पढ़ने वाले हैं यहाँ पे सबसे पहले टाइप्स ऑफ गेट। कौन से टाइप्स ऑफ गेट? आज के गेट में सबसे पहले बात होगी बेसिक गेट। कुछ लोग फंडामेंटल गेट भी बोल सकते हैं इसको, क्या? फंडामेंटल गेट, मतलब ये गेट किसी के ऊपर निर्भर नहीं करते, ये खुद का इवोल्यूशन इसमें। तो उसमें आप लोगों को दिए वाले नंबर वन है गेट और गेट, ये कैपिटल लेटर होना ओ बी आर पी, ठीक है, बी है भैया या सेकंड बोलो इसको AND Gate. देखो capital letter and gate, and then तीसरा नंबर का जो गेट है हमारे पास यहां पे है not gate. बच्चों समझ में आ रहे हैं कितने गेट्स है? तीन गेट्स हैं हमारे पास ये दिए वाले। उसके बाद में डिराइव गेट्स है, ठीक है, उसके बाद में कौन से है? डिराइव्ड गेट, ठीक है, इसको ए बोलो, इसको बी बोलो, ठीक है, डिराइव गेट। डिराइव गेट में बच्चों हम लोग पढ़ने वाले, देखो इसके सामने खाली एन लगाना है, देखो नॉर गेट हो गया। दूसरा जो गेट है बस एन लगा दो एंड एज इट इज रखना, खाली एन लगाना है, मतलब इन दो गेट का कॉम्बिनेशन, इसका और इसका, इसका और इसका, ये दो गेट्स हमारे यही से स्टार्ट होते हैं। और तीसरा जो गेट्स है हमारे पास, जो यहाँ पे फर्स्ट, ये सेकंड और ये जो थर्ड है वो है यक्स और गेट, ठीक है। इसके बारे में हम लोग अच्छे तरह से पढ़ेंगे।
ओके, तो हमारे पास कितने टाइप्स के गेट्स हैं? दो। कौन से? पहले बेसिक गेट और दूसरा जो है भैया वो है हमारा डिराइव गेट्स। इन दो गेट से हम लोग पहले बेसिक गेट क्या होते हैं, बाद में डिराइव गेट्स कैसे होते हैं, इसका symbol, Boolean equation, truth table, सभी चीजें बहुत ही डिटेल्स में पढ़ने वाले हैं आपके सामने। यहाँ पे टू गेट जो है पहले इसको, इसको यूनिवर्सल गेट भी कहा जाता है, ये दोनों जो है यूनिवर्सल गेट भी कहा जाता है। तो चलो सबसे पहले हम लोग पहले गेट्स को यहाँ पे पकड़ने जा रहे हैं, उसका नाम है भैया OR Gate. कौन सा गेट है? OR Gate. OR Gate को यहाँ पे नाम दिया जाता है इंक्लूसिव OR Gate भी कहते हैं। चलो तो सबसे पहले OR Gate का हम लोग वाट लगाएंगे, <laughs> ठीक है। सबसे पहले क्या करना है, यहां पे ये जो गेट है भैया, यहां पे दो या दो से ज्यादा भी इनपुट ले सकते हैं, ठीक है। तो इस गेट के लिए हम लोग सबसे पहले क्या-क्या लॉजिक है सभी चीज पढ़ने वाले हैं। चलो क्या है, मुझे लगता है ना आपके बुक्स में जैसे दिया वैसे पढ़ने से अदर मुझे लगता है कि पहले हम लोग ने क्या गेट को समझ लेंगे। सबसे पहले इसका सिंबल देखेंगे। देखो सिंबल, सिंबल होता है OR Gate का, ये ऐसे, ये ठीक है। सिंबल को याद रखना भैया, दो या दो से ज्यादा भी इनपुट निकाल सकते हैं हमारे बुक्स में। बेसिक दो ही गेट के ये लेते हैं, यह आउटपुट है और इसको करते हैं ए और बी पढ़ते हैं इसको लोग, प्लस नहीं, प्लस इसका ये है काम है उसका, ठीक है। सिंबल हो गया सबसे पहले। अब इसकी लिखेंगे बुलियन इक्वेशन। बुलियन इक्वेशन है y is equal to A plus B, समझे। पहले सिंबल देखो, एक नंबर पे सिंबल लिखा, दो नंबर पे आपको बुलियन इक्वेशन निकालनी है, तीन नंबर पे हम लोग इसकी ऑपरेशन की बात करते हैं, जो कि आपके बुक्स में बोलते नहीं ऑपरेशन, इसका ऑपरेशन है भैया कौन सा, एडिशन। नंबर चार हम लोग इसका ट्रूथ टेबल निकालेंगे, ठीक है। वन बाय वन पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं हम लोग कि यहां पे क्या क्या हो सकता है, ठीक है। तो यहां पे एडिशन बोलो या प्लस का साइन भी लोग इंडिकेट करते हैं। सिंबल, बुलियन इक्वेशन, ऑपरेशन। अब निकालेंगे ट्रूथ टेबल। ट्रूथ टेबल के लिए कितने इनपुट्स लिए हैं? दो इनपुट्स है हमारे पास, जैसे कि एक ए है, एक बी है, और y is equal to इसका जो आउटपुट होता है ये है इनपुट और ये है आउटपुट a प्लस बी। देखो यहां पे मैंने बोला था दो इनपुट रहा तो एक जीरो वन जीरो वन, ठीक है ना, zero zero one one. Truth table कैसे निकाला है मैंने आप लोगों को कहा है ऑलरेडी, ठीक है। ये हो गया इनपुट आउटपुट, ये दो, तीन रो और ये चौथी रो है। चलो हम लोगों को एडिशन करना है, जीरो प्लस जीरो जीरो ही होगा ऑब्वियसली, जीरो प्लस वन वन होगा, वन प्लस जीरो वन होगा और वन प्लस वन टू होगा। नहीं भैया, यहां पे हम लोगों को वन ही होगा। सर कैसे? भैया इसको नोट डाउन करें, ये बहुत ही इंपॉर्टेंस होने वाला पॉइंट हमारे लिए, बहुत मायने करने वाला, मोस्ट इंपॉर्टेंस पॉइंट होगा। वन प्लस वन वन कैसे सर? समझा दो, इस चीज को समझा दो हम लोगों को। हमारे पास बिल्कुल इसके लिए बहुत दिमाग खाने वाली चीज लग रही है, नहीं बिल्कुल मत टेंशन लेना। हम लोग क्या करेंगे इसके लिए, एक निकालेंगे ऐसे ही सर्किट डायग्राम। किसकी? सर्किट डायग्राम, ठीक है। इसका लॉजिक भी क्या है मैं समझा दूंगा इसके बाद। एक्चुअली आपकी बुक्स में पहले देते, मुझे लगता है कि पहले नहीं देना चाहिए क्योंकि आप लोगों को प्रूव करके देना बहुत जरूरी है। चलो बात करते हैं सबसे पहले कि कैसे। देखो यहां पे आपके पास क्या किया गया है, एक पैरेलल ऐसे स्विच, स्विच समझते हो ना, अपने घरों में स्विच होता है, स्विच बटन बटन <laughs> हमारे लैंग्वेज में बता रहे हैं सर। देखो यहाँ पे एलईडी लिया है, एलईडी मतलब लाइट इमिटिंग कर रहा है। इससे अच्छा मुझे लगता है कि आपके बुक्स में जो दिया है उससे भी अच्छा एक बात बताऊं आप लोगों को बच्चों, इसके जगह पे अगर आप लोग ऐसे बल्ब लोगे ना तो मजा आएगा। हाँ अब मजा आएगा। देखो पॉजिटिव निगेटिव पॉजिटिव निगेटिव, ये सेल कॉम्बिनेशन से बैटरी है भैया, वोल्टेज लगाई। यहां पे दोनों स्विच है, एक ये स्विच है एक बी है। अब मुझे बताओ दोनों ओपन है, करंट कहां से कहां जाता है भैया? पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ करंट आता है। अब ये दोनों स्विच ओपन है, वायर डिस्कनेक्टेड है, क्या करंट इस बल्ब को मिलने वाला है? बिल्कुल नहीं मिलेगा। मतलब हम लोग इसको और एक ट्रुथ टेबल बना सकते हैं जो कि आपके बुक्स में दिया गया है वैसे, ए बी और ये आउटपुट, ठीक है। ए बी ओपन है, बी भी ओपन है, तो एलईडी यहां पे ऑफ होगा। एलईडी क्या है? ऑफ होगा यहां पे ऑब्वियसली। ये वाई मतलब एलईडी, एलईडी ऑफ है, दोनों वायर यहां पे डिस्कनेक्टेड थे इसके कारण, ठीक है। मैंने दोनों भी यहां पे आप लोगों के सामने दे रहा हूं। अब देखो नेक्स्ट काम करने वाले, देखो A zero B zero, A zero B zero मतलब ओपन, दोनों ओपन है। A zero B close, B को क्लोज करना है ऐसे। करंट क्या करेगा, आएगा, ये बोलेगा यार यहां पे तो स्विच ऑफ है, ये क्लोज है ना, तो करंट यहां से जाके हमारे बल्ब को मिलेगा और बल्ब यहां पे ऑन होगा भैया। मतलब ए ओपन है, देखो दिखाई दे रहा है ए ओपन, बी क्या है, क्लोज है, तो करंट मिल रहा है किसको, बल्ब को, और बल्ब क्या होगा भैया, ऑन होगा ऑब्वियसली, लग रहा भी है ऐसे, सही भैया। अब देखो यहां पे ए को क्लोज करना है, ए को क्लोज करो, बी को ओपन रखा है, देखो ओपन है, बी ओपन है, तो आउटपुट क्या होगा, करंट जाएगा ना भैया, यहां से करंट जाएगा, बल्ब को मिलेगा और बल्ब ऑन होगा। बस सही है भैया। फोर्थ कंडीशन देखो, अभी यहां पे ए बी क्लोज करेंगे और बी को भी क्लोज करेंगे। A is close, B is close. देखो दोनों क्लोज हो गए, करंट आ गया, आधा इधर जाओ आधा इधर जाओ, बाकी मेरे पीछे। लेकिन यहां पे आके करंट मिल रहा है, और किसको मिल रहा है भैया? बल्ब को करंट मिल रहा है, बल्ब होगा ऑन। और हमारे लैंग्वेज में मैंने बोला आपको कि ऑफ मतलब क्या, ऑफ मतलब जीरो और ऑन मतलब क्या, वन। मेरी बात कुछ खोपड़ी में जा रही है सभी बच्चे के, सभी मेरे भाई लोगों के दिमाग में जा रहा है कुछ, तो आप समझ में आ गया कि दोनों भी यहां पे ये क्लोज ये क्लोज मतलब वन वन है ये, इसीलिए वन मतलब ऑन है। इसको, इस टेबल को इस टेबल के साथ मैच करे और अपना दिमाग की बत्ती जलाए भैया, इस टेबल के साथ मैच करो। देखो जहां और एक चीज, ओपन मतलब क्या, जीरो, और क्लोज मतलब क्या, वन। इस बात से सहमत हो तो देख लेना ये जो सर्किट है वही है। अब मेरा लॉजिक क्या कहता है सर, इसके अंदर लॉजिक बता दो, क्योंकि ये ही बहुत ही, क्योंकि इसका नाम ही है चैप्टर का logic gate, और लॉजिक ही बताना है आप लोगों को। एक बात बोलूं बच्चों, कितने भी ऐसे पैरेलल रहने दो, पैरेलल स्विचेस रहने दो, एक भी स्विच क्लोज होगा ना तो लाइट ऑन होगा। कैसे? जैसे कि यहां पे देखो, ये, ये कितने भी स्विचेस रहने दो, एक भी स्विच क्लोज रहा ना तो करंट जाके इसको मिलेगा। देखो ना, एक भी रहा तो इसमें से जाएगा, नहीं रहा इसमें से, किसी में से एक रहा, मतलब any input is high output is high. या ट्रू बोलो, आपके बुक्स में जो ट्रू बोलते हैं हमेशा, ए इज ट्रू बी इज और B is true Y is true, ऐसे बोलो। या मैं जो बोलता हूं एनी, मैं बहुत इंपॉर्टेंट लैंग्वेज में लिख के दे रहा हूं, एनी इनपुट इज ट्रू, क्या होगा? आउटपुट इज ट्रू होगा। ट्रू मतलब वन, ट्रू का मतलब वन। या any input is high output is high. देखो दूसरे में any input is high output is high. बात समझ में आ रही है? मतलब एक भी इनपुट को यहां पे, मतलब एक भी स्विच क्लोज करो तो आपका बल्ब जलेगा, उजाला देगा, लाइट देगा। ये मतलब है भैया, यही लॉजिक है OR Gate के अंदर। समझे? मेरी भाषा समझ में आ रही है? कोई टेंशन नहीं है, मैं बढ़ रहा हूं बच्चों आगे। चलो नेक्स्ट गेट है हमारे लिए AND gate. Same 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 कहानी होगी, ठीक है, सेम कहानी होगी, ओनली यहां पे क्या हो रहा है और क्या नहीं है ध्यान देना है बस अच्छी तरह से। अब देखो नेक्स्ट टारगेट है हमारा जो गेट का, वो है हमारा A N D AND gate, और वो एंड जो है वो कैपिटल लेटर में होना चाहिए। सबसे पहले क्या है हमारा टारगेट भैया? सिंबल। सिंबल कैसे है? सेमी सर्कल जैसे सिंबल है, सेमी सर्कल देखो ये सेमी सर्कल, बिल्कुल सेमी सर्कल जैसा। भैया सिंबल ही ऊपर डिपेंड करता है। अगर जो बच्चे नीट जेडब्ल्यू सीईटी की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसी के ऊपर सवाल आते हैं। Y is equal to output है, वो है आपका ए डॉट बी, इसको कहते हैं आउटपुट। और ये दो ही इनपुट ले रहे हैं, आप लोग दो से ज्यादा भी ले सकते हो, लेकिन हम लोग इतने कॉम्प्लिकेटेड सर्किट पढ़ते नहीं है, इजी वे पढ़ते हैं। ठीक है, सिंबल हो गया नंबर वन। नंबर दो, हम लोग क्या पढ़ते हैं इसका? बुलियन इक्वेशन। क्या है हमारे पास बुलियन इक्वेशन? क्या है भैया? A Y is equal to A dot B. क्या है? A dot B. चलो थर्ड नंबर क्या चीज है, इसका ऑपरेशन क्या है? ऑपरेशन मतलब इसका काम क्या है, वो है हमारे पास मल्टीप्लिकेशन। क्या काम है इसका? मल्टीप्लिकेशन का काम है। चौथी चीज क्या है हमारे पास? ट्रूथ टेबल। क्या भैया? ट्रूथ टेबल कैसे निकालते हैं ट्रूथ टेबल? चलो जल्दी से, हमने दो ही इनपुट लिए हैं तो दो इनपुट के हिसाब से निकालेंगे। यहां पे दो ही इनपुट है तो दो ही इनपुट के हिसाब से हम लोग यहां पे बात करने वाले हैं। तो ये ए, ठीक है, देखो जीरो वन जीरो वन, चार रो होते, पता है ना आप लोगों को फार्मूला टू रेस टू एन, तो टू रेस टू टू मतलब फोर, तो फोर रो होना चाहिए, एक दो तीन चार, और स्टार्ट जीरो से ही करते हैं हम लोग, और दो ही सिंबल है जीरो और वन, तो जीरो जीरो वन वन। चलो इसका आउटपुट क्या कैसे निकालना है? ए डॉट बी, मल्टीप्लिकेशन करनी, सीधी बात, नो बकवास। <laughs> सर क्या क्या बोलते हैं। चलो ये अब बात करते हैं इसके लिए। जीरो डॉट जीरो मतलब मल्टीप्लिकेशन जीरो होगा, जीरो मल्टीप्लाई वन क्या होगा? जीरो, वन मल्टीप्लाई जीरो, जीरो से मल्टीप्लाई तो वन मल्टीप्लाई वन, वन आ रहा है। बहुत बढ़िया सर, ये होगा आपका यहां पे ट्रुथ टेबल। चलो बात करते हैं अभी क्या क्या होने वाला है AND Gate में। हम लोग ये देखना चाहते हैं कि सही में इसमें क्या कर सकते हैं। अब देखो ये पैरेलल थे, अब ओनली इतना चेंज है, सीरीज में आने वाले हैं। क्या होने वाले, दोनों जो स्विच थे वो स्विच आ रहे, देखो एक ये दो, दो ही है, ऐसे ज्यादा भी रहे तो ज्यादा भी आप लोग कनेक्ट कर सकते हैं। चलो क्या होने वाला है, सबसे पहले कंडीशन ए इज ओपन, देखो जीरो मतलब ओपन है, बी इज ओपन, तो ये दोनों ओपन रहे तो करंट मिलेगा क्या? नहीं भैया, वायर टूटने वाली है, ऐसा समझो, करंट नहीं जा सकता, यहां पे भी ब्रेक है, यहां पे भी ब्रेक है भैया, वायर ब्रेक हो चुकी है, ओपन है, करंट मिलेगा क्या? नहीं, तो हमारा लाइट ऑफ रहेगा, लाइट क्या रहेगा? ऑफ रहेगा। ओके, ये ओपन ये क्लोज, ये दोनों देखो, मतलब ये ए है, ये बी है, A is open, B close करो तो करंट पहुंचेगा क्या भैया लाइट तक? नहीं पहुंचने वाला, क्योंकि बीच में ब्रेक है, इसीलिए यहां पे होगा ऑफ। क्या होगा भैया? ऑफ होगा, करंट नहीं मिलेगा, बल्ब नहीं लगेगा। तीसरी condition, A is close, B is open ही ना, लेकिन तो यहां पे करंट नहीं पहुंचेगा क्योंकि टूटे वाला है, स्विच ऑफ है भैया। तो यहां पे एक क्लोज था, एक ओपन था, देखो ये क्लोज है, ये ओपन है, लेकिन लाइट यहां पे ऑफ ही रहेगा, समझे? दोनों क्लोज है, ये क्लोज है, अब करंट जाएगा, लाइट को मिलेगा, लाइट ग्लो होगा, और करंट मिलने से, लाइट ग्लो होने से हम लोग उसको कहते हैं ऑन कंडीशन। मेरी बात समझ में आ रही है? ये और इससे कंपेयर करें क्या क्या हो रहा है, समझ में आ रहा है? अब इसका लॉजिक क्या है सर, लॉजिक बता दो। लॉजिक एक सिंपली बात बताता हूं भैया, मेरे हिसाब से लॉजिक बोल रहा हूं। Any input is low, output is low बोलो, एक ये लॉजिक हो सकता है, या all the input is high, output is high, दोनों में से कोई भी लॉजिक सही है, दोनों बोल दो। लेकिन देखो, any input is low, output is low मिलेगा, या दूसरा क्या मिल सकता है, हम लोग क्या बोल सकते हैं, all the input, all the, क्योंकि एक ही इनपुट नहीं, ऐसे बहुत सारे इनपुट ले सकते हैं। All the input is high, output is high, otherwise zero, otherwise low, नहीं तो ऐसे लिख सकते हैं अदरवाइज जीरो। इसका मतलब ये कंडीशन नहीं रही तो जीरो मिलता है। इसमें भी लिख सकते हैं any input is low, output is low, ठीक है, ये भी सही है, ये भी सही है, दोनों लॉजिक सही है, आप जो चाहते हो वो इस्तेमाल करो। सही है भैया, दिखाई दे रहा है, ऑल इज वेल चालू है, लेना आगे। बहुत सिंपल और सीधी सीधी बात, नो बकवास। पहले symbol, Boolean equation, operation, truth table, ये ट्रुथ टेबल है, सर्किट डायग्राम, इस सर्किट डायग्राम से ये ट्रुथ टेबल वर्डिंग में, और इसका लॉजिक क्या है, इसका लॉजिक क्या है आप लोगों को बताना है। बस सिंपल बात, नो बकवास, सिंपल सिंपल चीज है। चलो, कौन से गेट पढ़ रहे हैं हम लोग? बेसिक। बेसिक में से दो गेट हो गए, एक गेट बाकी। कौन सा भैया, कौन सा गेट बाकी है? ओनली एंड ओनली एक ही गेट बाकी है अभी, not gate. Not gate ये सब कुछ उल्टा काम करता है, इन्वर्ट करते हैं, इसको कॉम्प्लीमेंट भी कहते हैं। कॉम्प्लीमेंट मतलब जो हो रहा है इसके उल्टा बोलना है, जो भी हो रहा है भैया उसको उल्टा बोलना है। कैसे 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 लगी रे बाबा, कैसे लगी? थर्ड गेट है हमारे पास, not gate. चलो सिंबल सर, सबसे पहले हम लोग सिंबल पढ़ते हैं, किसी का भी सिंबल के सिवा जमता नहीं हम लोगों को। सिंबल है भैया, डायोड जैसे निकालते थे, याद है आप लोगों को फिजिक्स में डायोड निकालते, ठीक है, ये ओनली चेंज ये है। इसका इनपुट एक ही इनपुट रहता है, ए रहा तो आउटपुट इसका उल्टा होगा, ये उसका आउटपुट। और एक ही इनपुट, सबसे मेन बात क्या है इसमें, इसमें एक ही चीज ऐसी है कि इस एक ही गेट ऐसा है कि एक ही इनपुट एक ही आउटपुट, बाकी गेट में दो दो से ज्यादा हो सकते हैं, एक ही ऐसा गेट है, एक ही इनपुट एक ही आउटपुट। उसी समझ लेना, जब एक इनपुट मिले और एक ही आउटपुट मिले तब not gate है, और not gate का काम होता है उल्टा। और हमारे पास दो ही चीजें, एक तो जीरो है और वन है, तो जीरो के उल्टा वन होगा और वन के उल्टा जीरो होगा, बस खत्म किस्सा। ये गेट का यही मीनिंग है और कोई मीनिंग नहीं है, ठीक है। इसको इन्वर्ट है ना, इन्वर्टर भी कहता है, कहते हैं कुछ लोग। चलो इसके लिए और बुलियन इक्वेशन क्या है, नंबर दो क्या है इसके लिए Boolean equation, y is equal to A bar, ये इसका इक्वेशन भैया। चलो इसका ऑपरेशन क्या है भैया, इसका ऑपरेशन क्या है, इसका ऑपरेशन है कॉम्प्लीमेंट कहो या इन्वर्टर कहो, है ना, ठीक है, ये भी कह सकते हैं। चलो और चौथी चीज ट्रूथ टेबल पढ़नी है हम लोगों को। ट्रूथ टेबल क्या है, ट्रूथ टेबल पढ़ते हैं। चलो ट्रूथ टेबल जैसे मैंने बता दिया आपको, ए ये B, y is equal to A bar. आए यहाँ पे तो एक ही इनपुट और एक ही आउटपुट है, नहीं चलेगा ऐसा है, y is equal to A bar. ये भैया इनपुट और ये है आपका आउटपुट। चलो जीरो रहा तो उल्टा करो, जीरो के उल्टा क्या होता है वन, और वन के उल्टा जीरो, क्योंकि दो ही चीजें हमारे पास, इसलिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। हो गया भैया इसका ट्रूथ टेबल। इसकी लॉजिक डायग्राम निकालो सर, ताकि हम लोग इसको कंप्लीट कर सके कि इसका सर्किट कैसे होगा। तो मुझे लगता है इसको मिटाना बेहतरीन रहेगा क्योंकि इसका कोई काम नहीं है हमारे पास। तो चलो बच्चों हम लोग अब इसकी जो भी लॉजिक डायग्राम होगी, circuit diagram, sorry circuit, circuit sir, circuit Munna भाई। चलो तो इसके लिए काम करते हैं हम लोग, एक बैटरी ले रहे ये, ठीक है, ये ले रहे बैटरी, ये पॉजिटिव निगेटिव। एक हम लोगों ने निकाला है कि यहाँ पे स्विच, स्विच समझते हो ना, अपने घर पे स्विच होते वैसे। और यहाँ पे एक तो एलईडी लगाओ या बल्ब लगाओ। बल्ब मुझे अच्छा क्यों लगता है, क्योंकि इसका उजाला दिखाई देता है ना जल्दी से हम लोगों को। और ये एक ही देखो, एक ही इनपुट है, ठीक है, एक ही इनपुट। मुझे बताओ करंट आ रहा है, जूम, यहाँ पे आने की कोशिश, कभी भी ध्यान में रखना करंट हमारा शॉर्टकट देखेगा। अब बोलेंगे सर इसमें से करंट क्यों नहीं भागेगा, अगर ये बंद भी रहा तो इसमें से भी जा सकता है, इसमें से नहीं, इसका रेजिस्टेंस ज्यादा होता है। बल्ब के, बल्ब के अंदर देखो एक कॉइल होती है, कॉइल का रेजिस्टेंस, और रेजिस्टेंस देख के करंट डरता है, करंट तो चाहता है कि रेजिस्टेंस नहीं होना चाहिए, मैं भाग दूं जल्दी से।
तो ये जीरो था तो करंट यहां से नहीं जा सकता है, करंट कहां से जाएगा, इधर से आएगा, इधर से, और बल्ब हमारा ऑन होगा। जब मेरा स्विच ओपन था, ओपन समझते हो ना, जीरो था, तब ये देखो, मतलब हम लोग निकाल सकते हैं A Y is equal to A bar. देखो ये ओपन है तब हमारा ये बल्ब ऑन हो रहा है, ऑन। बात समझ में आ रही है ना, ऑन हो रहा है कि नहीं। दूसरी कंडीशन देखो आप, इसको क्लोज करो, क्लोज कर दिया। अब देखो करंट क्या करेगा, शॉर्टकट, पॉजिटिव से निगेटिव, करंट पॉजिटिव से निगेटिव। अब बोलेंगे सर इसमें से जाएगा करंट थोड़ा सा निग्लिजिबल, लेकिन पता ही नहीं लगेगा इसको, ये उजाला नहीं दे पाएगा भैया, ये होगा हमारा ऑफ। समझे, मेरी बात समझ में आती होगी, सीधी बात नो बकवास। ओके हो रहा। इसमें क्या लॉजिक है, तो लॉजिक तो इसका सबको ही पता लगा है कि A is true Y is false. मतलब देखो यहां पे लॉजिक क्या है, इसका लॉजिक है ए इज ट्रू है ना, वाई इज फॉल्स होगा, ठीक है, या ए इज फॉल्स तो वाई इज ट्रू होगा, मतलब अपोजिट में होगा। बस ये थे भैया आपके बेसिक तीन गेट। कौन कौन से basic gate, or gate, and gate and not gate. कल हम लोग पढ़ने वाले हैं NOR gate, NAND gate and X OR gate, वो होंगे डिराइव गेट, है ना। आपके सामने कल उसका मैं प्रेजेंटेशन करूंगा। भैया सपोर्ट होना बहुत जरूरी है, ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करो, लाइक करो, कमेंट डालो यार कैसे वीडियोस लगा है। चलो बाय करता हूं और आपकी पढ़ाई के लिए मैं बेस्ट लक भी करता हूं। Thank you for visiting the channel and best luck for your study. Hello बच्चों, बहुत सारे बच्चों को फिजिक्स के लेक्चर नहीं मिलते, आपको ऊपर डालना पड़ेगा Physics Gyaan Mukesh Nayak. जैसे ही Physics Gyaan Mukesh Nayak डालने के बाद आपको ये मिलेगा Physics Gyaan Mukesh Nayak चैनल, उसको पहले क्लिक करना है। जैसे क्लिक करने के बाद ये पेज मिलेगा आपको, होम पेज। होम पेज पे आने के बाद आपको इंट्रो मिलेगा। उसके बाद में यहाँ पे फिजिक्स के पूरे नोट्स अवेलेबल है और वो भी गिरीश डावरे सर, बहुत ही experience holder, chief moderator, moderator और एग्जामिनर रहे वाले सर है, बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस है। तो आप लोगों को नीचे आने के बाद physics class twelfth, eleventh and tenth के पूरे फिजिक्स के लेक्चर मिलने वाले हैं। जैसे कि पार्ट वन के पूरे लेक्चर्स है इसमें, पार्ट टू के इसमें लेक्चर्स है फिजिक्स क्लास इलेवन के, टेन के और electronics के। नीचे आने के बाद आपको पार्ट वन में rotational dynamics, mechanical properties of fluid मिलेगा, केटीजी एंड रेडिएशंस के लेक्चर्स मिलेंगे, पूरे ऑक्सीलेशन के मिलेंगे, सुपरपोजिशन में इंपॉर्टेंस फार्मूलेज मिलेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे इस पे। साथ में नीचे आने के बाद आपको पार्ट टू में current electricity, magnetic field due to the electric current, magnetic material मिलेगा, electromagnetic induction, AC circuit, dual nature of radiations मिलेगा और साथ में आपको स्ट्रक्चर ऑफ एटम, and nuclei and semiconductor, ऐसे चैप्टर्स यहाँ पे पूरे मिलने वाले हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें ताकि पूरा सिलेबस इस चैनल पे मिलेगा, नोट्स मिलेगी, आपकी एग्जाम होने वाली है पूरे unit wise, mock test, full length test, MCQ test, सभी टेस्ट भी इस चैनल पे आपको मिलते रहेंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना, लाइक करना और सब्सक्राइब भी करना।